Student, welcome to NET CRACKERS e कक्षा पोर्टल। मैं Anurag Sharma इस पोर्टल पे आप सभी का स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट्स के अंदर हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे पॉलिटिकल फिलॉसफी की, एक ऐसी विचारधारा की जिस विचारधारा ने मौजूदा समय में आधुनिक युग में बहुत ज़्यादा बदलाव लाने का काम किया। जहां एक तरफ इन आइडियाज़ ने एक नए विषय को, एक नए टॉपिक को जन्म दिया, वहीं पर जो ऑलरेडी कंटेम्प्ररी टॉपिक्स थे उनको चैलेंज भी किया। हम बात करेंगे Henna Ardent की। Henna Ardent की पॉलिटिकल फिलॉसफी को समझा जाए तो ये किसी एक स्कूल ऑफ थॉट से बिलोंग नहीं करती हैं। मोस्टली पॉलिटिकल थिंकर्स को या तो आप रियलिस्ट बोलते हो, यथार्थवादी, या आइडियलिस्ट, आदर्शवादी बोलते हैं, या आप लिबरल या मार्क्सिस्ट, उदारवादी या मार्क्सवादी कहते हैं। पर Henna Ardent अलग अलग पॉलिटिकल स्कूल्स ऑफ थॉट को रिप्रेजेंट करती हैं। इनके विचारों में आपको अलग अलग चीज़ें नजर आएंगी। यहाँ तक कि जिन आइडियाज़ पे ये बात करती हैं, कई बार उन्हीं आइडियाज़ को काउंटर कर देती हैं, उन्हीं बातों को काटने का काम भी Henna Ardent करती हैं। Henna Ardent के जीवन को अगर समझा जाए तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप उस दौर को समझें जिस दौर में ये आई। Henna Ardent का जन्म हुआ था जर्मनी के अंदर। जर्मनी में स्पेशली अगर मैं बात करूं तो हैनोवर जर्मनी में इनका जन्म हुआ। जूइश फैमिली में पैदा हुई थी और कॉनिसबर्ग में इनका जो है एक तरह से पालन पोषण या ये बड़े हुई। कॉनिसबर्ग अब रशिया का हिस्सा है, कैलिनबर्ग के नाम से इसको जाना जाता है। और यहाँ पर जब ये अपनी पढ़ाई कर रही थी तो उस समय अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर, मर्गबर्ग यूनिवर्सिटी के अंदर इनकी मुलाकात दो इन्फ्लुएंशियल थिंकर से होती है। एक है मार्टिन हेडिगर, एक है कार्ल जैस्पर। मार्टिन हेडिगर की फिलॉसफी थॉट का इन पर बहुत प्रभाव पड़ता है, इतना कि ये एक रिलेशनशिप में उनके साथ आ जाती हैं और काफी लंबा समय इनके जीवन का ये इनकी विचारधारा से, हेडनबर्ग के आइडिया से, स्पेशली इनका जो प्रिंसिपल था फेनोमेनोलॉजी जो थी हेडनबर्ग की, उससे बहुत ज्यादा ये प्रभावित होती हैं। पर ये वो दौर था जब जर्मनी के अंदर आगे चलकर वर्ल्ड वॉर टू होने वाली थी और उससे पहले जब वर्ल्ड वॉर वन के बाद के हालात थे, उन हालातों में काफी ज्यादा बदलाव जर्मनी की पॉलिटिकल और सोशल लाइफ में पैदा कर दिए थे। इसका एक बड़ा कारण ये भी माना जाता है कि जर्मनी के अंदर जो जर्मन लोग थे, जो जर्मन फिलॉसफी थी, जर्मन आइडियाज जो थे, वो काफी प्रभावित थे हीगल की फिलॉसफी से, हीगल की आइडियोलॉजी से, जो जर्मन रेस को बहुत यूनिक माना करते थे। और इसी के साथ साथ इस तरह के विचारों पे बात करते थे कि जर्मन सबसे ज्यादा प्योर ब्रीड्स हैं, जो एक्चुअल ब्रीड है इस अर्थ पे वो जर्मन ही हैं। इस तरह की बातें थी और कहीं ना कहीं उनका प्रभाव एक व्यक्ति पे बहुत ज्यादा पड़ने वाला था जिसका नाम था एडोल्फ हिटलर। विश्व युद्ध वन में वन के अंदर जर्मनी की ओर से as a soldier Adolf Hitler लड़े थे और ऐसा कहा जाता है कि तीन बार मरते मरते वो वर्ल्ड वॉर वन के अंदर बचे थे। और जब वो जर्मनी वापस आते हैं और जर्मनी के अंदर स्पेशली जब ये अपना जीवन बिताते हैं तो इनकी किताब है माइन काम्फ। माइन काम्फ के अंदर एडोल्फ हिटलर के विचार आपको काफ़ी नेगेटिव मिलेंगे टुवर्ड्स द ज्यूज। वो कहते हैं कि ज्यूज गंदे होते हैं, इनसे बदबू आती है और इन्होंने पूरे जर्मनी को बर्बाद कर दिया है। जर्मन के जो एक्चुअल लोग हैं उनको जॉब्स नहीं मिलती, ये सब जॉब खा जाते हैं, सारे बिजनेस इनके पास हैं। तो इस तरह करके एंटी जूस सेंटिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा जर्मनी के अंदर फैल गया था। और 1930 में जब नाजी पार्टी सत्ता में आई, एडोल्फ हिटलर की पार्टी सत्ता में आई, तो उस समय एंटी जूस सेंटिमेंट्स बहुत ज़्यादा प्रबल थे पूरे जर्मनी के अंदर। ज्यूस के ऊपर you know लगातार अटैक्स होने लगे, ज्यूज धीरे धीरे जर्मनी छोड़ के जाने लगे। लाखों ज्यूज ने जर्मनी से मोबिलाइज होना सही समझा बिफोर वर्ल्ड वॉर टू। और ऐसे में हैना एडेंट भी ये सब झेलती हैं। हैडनबर्ग से इनका जो रिलेशन था वो एंड होता है। उसका एक रीज़न ये है कि हैडनबर्ग जर्मन आइडियोलॉजी को, स्पेशली नाजी पार्टी की जो विचारधारा थी उसको सपोर्ट करते हैं, तो हैना एडेंट धीरे धीरे उनसे दूर हो जाती है। हैना एडेंट को आगे चलकर मिलते हैं ग्रूथर स्टेन। ग्रूथर स्टेन एक फिलोसफर हैं, एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, जिनकी विचारधारा से ये काफ़ी प्रभावित होती हैं। धीरे धीरे एक रोमांटिक रिलेशनशिप में आ जाती हैं और 1930 में ये स्टेन के साथ शादी कर लेती हैं। अब इसके बाद 1933 का समय आता है, हैना एडेंट पेरिस जाती हैं, फ्रांस। वहां पर इनकी मुलाकात दो लोगों से होती है जो इनके बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। एक है वॉल्टर बेंजामिन और एक है रेमंड एरॉन। रेमंड एरॉन का नाम आपने रियलिज्म के अंदर कई बार सुना होगा। इन दोनों से मिलके इन दोनों की फिलॉसफी को भी ये समझने की कोशिश करती हैं। और उसके बाद 1936 के अंदर इनकी मुलाकात होती है हैनरिच ब्लूचर से, जो कि एक जर्मन रिफ्यूजी हैं। इसी के साथ साथ ये पॉलिटिकली भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं। ब्लूचर के साथ हैना का समय बहुत अच्छा बीतता है। फाइनली ये 1939 के अंदर स्टेन को डाइवोर्स देती हैं और 1940 के अंदर इनकी शादी हो जाती है हैनरिच के साथ। इसके बाद 1941 के अंदर हैना और ब्लूचर दोनों ही एग्जाइल ले लेते हैं, अमेरिका चले जाते हैं यूएसए, और वहां पे फिर अपनी आगे की लाइफ ये बिताते हैं, जिसमें ब्लूचर का कंट्रीब्यूशन हैना के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। ब्लूचर के आइडियाज को हैना बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है और साथ ही हैना की डेवलपमेंट में भी जो एक स्पेशली एकेडमिक डेवलपमेंट है उसमें ब्लूचर का कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। यहाँ पे हैना का जो करियर है वो एक बहुत बड़ा बूम लेता है जब हैना सबसे पहले जर्मनी के विचारधारा को, जर्मनी के आइडियाज़ को जर्मन लैंग्वेज में ही पब्लिश होने वाले अपने एक जर्नल आफबू के अंदर लिखना स्टार्ट करती हैं। आफबू एक जर्नल है जिसको हैना आरेंट लिखती हैं जर्मन लैंग्वेज के अंदर, और धीरे धीरे हैना के आइडियाज़ फेमस होने लग जाते हैं। और उसके बाद एक बड़ा जो you know development हैना के लाइफ में आता है वो उनकी एक किताब से आता है जिसका नाम है एंचमन इन जेरूसलम। बट इससे पहले इन्होंने एक राइटिंग, एक आर्टिकल लिखा था जिसका नाम था एंचमन ट्रायल। ठीक है, एंचमन ट्रायल बेसिकली आपको बता दूं कि क्या था। एडोल्फ एंचमन जो थे वो एक नाजी पार्टी के ही लीडर हुआ करते थे और आ, बाद में हिटलर के एक जनरल रहे और उन्होंने बहुत बड़े तौर पर ज्यूस को मारा था। कहा जाता है कि कई लाख ज्यूस को मारने के लिए वो जिम्मेदार थे। उनके ऊपर एक मूवी भी बनी है जिसको आप देख सकते हैं। फाइनली इनको अर्जेंटीना से पकड़ के इसराइल की जो मोसाद है वो लेके आई जेरूसलम और वहाँ पर इनके ऊपर एक मुकदमा चला और फाइनली इनको सजाए मौत हुई। तो उस पूरे ट्रायल के ऊपर हैना लिखती हैं, यहाँ तक कि जेरूसलम होके भी आती हैं। ठीक है, और हैना के लिए एक व्यक्तिगत तौर पे भी ये पूरी का पूरा जो एक ट्रायल चला वो बहुत ज़्यादा इमोशनल था। तो हैना इस ट्रायल के ऊपर लिखती है। ठीक है, और इस तरह हैना के जो आइडियाज़ थे मेन स्ट्रीम फ्रेम में आ जाते हैं और हैना धीरे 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 बहुत फेमस हो जाती हैं अपने आइडियाज़ से। इनके एकेडमिक और पब्लिक लाइफ की अगर बात की जाए तो एकेडमिक पोजीशन में इन्होंने बहुत सारी अलग अलग पोजीशन ली। इसमें यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में ये रही और उसके बाद the New School in New York के अंदर इन्होंने काम किया। अब हैना के विचार जहां एक तरफ उनकी किताबों से फेमस हो रहे थे, उनकी राइटिंग से फेमस हो रहे थे, तो वहीं हैना के लेक्चर्स भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल हुआ करते थे। हैना मौजूदा समय में जहां एक तरफ टोटलिटेरियन रिजीम की बात किया करती थी, वहीं दूसरी तरफ डिक्टेटरशिप के क्या घाटे समाज को होते हैं उससे बात करती थी। सोशल लाइफ किस तरह से इम्पैक्ट होती है लोगों के you know decision से, ये बात को समझाती थी। पॉलिटिकल लाइफ की क्या इंपॉर्टेंस है उसको समझाया करती थी। मॉडर्निटी को क्रिटिसाइज करती हैं और एक टर्म्स यूज करती हैं न्यूक मॉडर्निटी, जिसमें वो न्यूक्लियर बॉम्ब्स के एक्सप्लोजन के बाद के समय को समझाती हैं और बहुत सारे इंसाइटफुल जो आइडियाज़ हैं उनको हमारे सामने रखती हैं। अब यहाँ हैना आरेंट के दार्शनिक कंट्रीब्यूशन को अगर मैं देखूं, दार्शनिक योगदान को देखूं, तो ऑफ कोर्स इनकी बहुत सारी राइटिंग जो हैं वो हमारे सामने आती हैं जो उन्होंने लिखी। तो सबसे पहले the nature of the political action the public realm. तो हैना आरेंट जो है पॉलिटिक्स को बहुत इंपॉर्टेंट मानते हुए ये कहती हैं कि किसी भी राज्य की जो डेवलपमेंट है, किसी भी राज्य का जो आगे बढ़ना है, वो इस बात पर बहुत ज़्यादा मायने रखता है, इस बात पर बहुत ज़्यादा फोकस करता है कि किस तरह से कोई भी राज्य अपनी राजनीति को समझ सके, कोई भी समाज अपनी राजनीति को समझ सके। ये कहती हैं कि जूस का जर्मनी से चले जाना या जर्मनी में उनके ऊपर ऑपरेशन जो हुआ उसका एक बड़ा कारण ये है कि जूस सिर्फ इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, उनके पास बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज थी, बड़े बड़े रिसोर्सेज थे, पर जूस पॉलिटिकली एक्टिव नहीं थे। तो जब पॉलिटिकल सिचुएशन बदली तो जूस को उसका घाटा जो है उठाना पड़ा और इसलिए ये पॉलिटिकल एक्शंस को पॉलिटिकल डेवलपमेंट में इंडिविजुअल का घुसना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानती हैं। इनकी एक किताब आती है on the human condition, vita activa का कॉन्सेप्ट देती हैं। ह्यूमन कंडीशन में Hannah Arendt introduce the concept of vita activa और एक्टिव लाइफ। तो किस तरह से ये इसको समझाती हैं, एक्शंस को ये समझाती हैं, वर्क को समझाती हैं और एक टर्म इस्तेमाल कर रही हैं लेबर। अब ये कहती हैं कि जो लेबर है, बेसिकली लेबर का मतलब तो ये है कि आप फिजिकल कैपेसिटी से कोई काम कर रहे हैं और उसके बदले आप अपनी लाइफ चला रहे हैं। वहीं पर जब आप बात करेंगे वर्क की तो creation of durable objects, creation of durable objects में बेसिकली वर्क में कहती हैं कि ये प्रोफेशनल हो सकता है, ठीक है, प्रोफेशनल बेसिस पे हो सकता है, उस तरह से काम करेगा। और वहीं पर जब ये एक्शंस की बात करती हैं तो meaningful interpretation and political engagement, actions में कहती हैं कि जो पॉलिटिकल एक्शंस हैं, सोशल एक्शंस हैं, सोशल स्फीयर हैं, सब में आपकी एक्टिव पार्टिसिपेशन होना ही एक तरह से एक्शन है कि आप क्या कर रहे हैं, आप कितने योग्य हैं किसी चीज को करने के लिए, उसकी ये बात करके जाती हैं। अब इसके बाद प्लूरलिटी एंड फ्रीडम के ऊपर इनके आइडियाज आते हैं। क्या बोलती हैं ना, Arendt valued the uniqueness of individual person and their ability to exercise freedom through the political action. अब इसको बहुत ध्यान से अगर हम समझें तो बी आर अंबेडकर जी भी यही बात कहा करते थे, कहते थे एक योग्य समाज, एक शिक्षित समाज ही अपनी राजनीति को समझ सकता है और उसका हिस्सा बन सकता है। भारत की आज़ादी को आज पचहत्तर साल होने को आए, पर इस आज़ादी के अंदर आज भी हम लोग देखते हैं कि हमारे समाज का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो राजनीति में सबसे ज़्यादा एक्टिव है, सबसे ज़्यादा वोट करने जाता है, वो शायद उतना शिक्षित नहीं है। भारत में आज भी आप देखिए कि वोटिंग किस चीज़ पर होती है, कभी धर्म पे, कभी जात पे, कभी आरक्षण पे, इन सब चीज़ों पे होती है, जबकि डेवलपमेंट के नाम पे वोटिंग करने वाले आपको बहुत कम लोग दिखेंगे। शायद शहरों में ऐसा होता होगा, मेट्रो सिटीज़ में, अर्बन एरियाज में, रूरल एरियाज में तो आपको इस तरह का कोई एग्जाम्पल नहीं देगा। तो हैना एडेंट एक हेल्थी डेमोक्रेसी की बात यहाँ पे जब कर रही हैं तो ये बोल रही हैं कि लोग मल्टीपल एस्पेक्ट्स को समझें और उसके बेसिस पे ही जो है अपनी पॉलिटिकल लाइफ के अंदर एक्टिविटी करें। Totalitarianism and the banality of evil. अब एंचमन इन जेरूसलम नाम की जो इनकी किताब आई उसके अंदर इन्होंने इन बातों पर विचार किया कि किस तरीके से डिक्टेटरशिप या एडोल्फ हिटलर सत्ता में आए, बैनलिटी ऑफ इविल जब ये बात कर रही हैं, इस वर्ड को इस्तेमाल कर रही हैं, तो ये बता रही हैं कि किस तरीके से ये सारी कमियां, ये सारी खामियां समाज को दिख रही थी, फिर भी समाज इनको प्रमोट कर रहा था। और एडोल्फ हिटलर का सत्ता में आना, उसको ये बताती हैं कि ये लोगों की मर्जी से हुआ। मुसोलिनी की भी बात होती है, मुसोलिनी भी इटली में सत्ता में आए थे, तो ये सब जो हुआ ये मर्जी से हुआ, ऐसा नहीं था कि किसी ने धक्का देके इसको घुसेड़ दिया गया, ठीक है। और इसके पीछे एक बड़ा रीजन ये भी आप मान सकते हैं कि जब हैना एडेंट इस विचारों को रख रही है तो हैना एडेंट अपनी आंखों से ये सब देख के आई हैं कि किस तरह से लोग प्रमोट कर रहे थे एडोल्फ हिटलर को शुरुआती तौर पर। कॉन्सेप्ट ऑफ नेटलिटी, जन्मता की अवधारणा। अब आपने अगर जन्म लिया है धरती के ऊपर तो आपका जन्म ही ये बताता है that you are able to create something. आप किसी चीज को बनाने के लिए सक्षम हैं, ठीक है। आप जो चाहें आप वो कर सकते हैं, उसको बना सकते हैं, जन्म दे सकते हैं, चीजों को नया कुछ क्रिएट कर सकते हैं। ये मान के चलना कि I am very limited to something, वो शायद एक गलत अवधारणा है। क्या बोलती है, natality is condition of a being born into the world. She saw it as a source of hope and renewal, as it grants individual the capacity to initiate new beginning and changes. कि व्यक्ति को जो है एक तरह से शक्ति देती है ये कि जो उसकी कैपेसिटी है, जो उसकी ताकत है, उससे वो कुछ नया बना के सामने रख सके। अभी हम इनके विचारों को देख रहे हैं, अभी कुछ कॉन्सेप्ट और जो है उस पर आएंगे। पावर एंड अथॉरिटी पे हैना एडेंट बोलती हैं कि जो पावर एंड अथॉरिटी है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्या कहती हैं, इनका एनालिसिस जो है of power distinguish it from the violence and coercion. She argued that the power emerged from the collective action and ability of pursuit of others act in correct. अब शक्ति दो तरीके से हो सकती है। एक वो शक्ति है जो किसी गुंडे के पास है गली के अंदर, जिसमें वो लोगों को धमका रहा है, उनसे कुछ छीन रहा है, मार पिटाई कर रहा है, तो इसको तो वो बोलती हैं कि एक तरह से ये गलत इस्तेमाल होगा पावर का, शक्ति का ये गलत इस्तेमाल है। वहीं ये शक्ति जो है एक पुलिस वाले के पास है जो समाज के अंदर अच्छाई को लेके आ रहा है, गलत कामों को होने से रोक रहा है, ठीक है। थॉटिकली तो हम ये बोल सकते हैं, ठीक है। तो वो पावर का सही इस्तेमाल है, राइटफुल यूज हो रहा है अथॉरिटी और पावर का। पावर के कॉन्सेप्ट पे बोलने वाले आपको बहुत सारे थिंकर मिलेंगे अलग अलग समय में, जो शक्ति की अवधारणा है, विचारधारा क्या है, पावर है किस तरह से, इसकी अलग अलग डेफिनेशंस पे बात करते हैं। The paradox of evil, Holocaust और टोटलिटेरियन रिजीम पे इन्होंने काफी कुछ बोला है। और होलोकास्ट, एक बार मैं दोबारा आपको बता दूं कि वो दौर है या वो समय की बात हो रही है जिस समय जर्मनी के अंदर ज्यूस को मारा जा रहा था, जेनोसाइड किया जा रहा था। इस तरह की बातें भी सुनने में आती हैं कि जलती हुई भट्टियों में छोटे छोटे बच्चों को फेंक दिया जाता था, लाखों बच्चों को जिंदा जलाया गया, लोगों को जिंदा जलाया गया, ठीक है। गैस चैम्बर के जो का बातें सुनने में आती हैं, ये क्या बोलती हैं कि problem of evil in the modern world particularly in context of the Holocaust and totalitarian regime. ये होलोकास्ट का जो पूरा समय था उसको कंसीडर करके बात करती हैं। और टोटलिटेरियन का मतलब होता है संपूर्णतावादी, ठीक है, जिसके ऊपर कोई रोक टोक ना हो, जो बिल्कुल आजाद है, निरंकुश है कुछ भी करने के लिए। Human rights and the right of have right, मानवाधिकार और अधिकारों के होने का अधिकार, इसके ऊपर बात करती हैं। क्या बोलती हैं? Highlighted the precarious position of the stateless individual and the refuge, emphasizing the importance of having legal recognition and protection. She argued that the human right are predicted on belonging to the political community and having the right to have a right. अब अगर हम बात करें इस कॉन्सेप्ट की तो देखिए, जब ऐसा हुआ कि जूस निकले जर्मनी से और अलग अलग देशों में गए, तो वहां पर भी जाके उनको स्ट्रगल करनी पड़ी उन अधिकारों के लिए जो एक मानव के अधिकार होने चाहिए। आपने बहुत बार सुना होगा कि भारत सरकार या कोई भी देश की सरकार अधिकार देती है अपने नागरिकों को, पर वो अधिकार नागरिकों के लिए होते हैं। अगर आप उस देश में रिफ्यूजी हैं तो शायद आपको वो सारे अधिकार नहीं मिलेंगे। तो ये उन चीजों के ऊपर बात करती हैं और उन अधिकारों के होने और उनका एक्सरसाइज करने, उनको मानने के ऊपर बातें <coughs> बताती हैं। अब इनकी कुछ राइटिंग्स के ऊपर मैं बात कर लेता हूं। ऑल्दो Henna Ardent को हम अगर एक एक कॉन्सेप्ट के हिसाब से पढ़ें तो बहुत ज्यादा लेंदी भी हो सकती हैं Hannah Arendt, but in a very important way हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जब इनको समझना है तो इनके आइडियाज पे एक नजर डालनी है, जिसमें इनकी राइटिंग्स का बहुत बड़ा रोल आता है। इनकी राइटिंग 1955-51 में पब्लिश हुई, the origin of totalitarianism. Totalitarianism की उत्पत्ति के ऊपर बात होती है, संपूर्णतावादी विचारधारा के ऊपर बात होती है। क्या कहा जाता है? In seminal work of analyse the rise of totalitarianism in 20th century, examine both Nazi Germany and Stalinist Russia. अब ये स्टालिनिस्ट रशिया क्या है? जब Vladimir Putin, sorry Lenin, Vladimir Lenin सत्ता से हटे तो स्टालिन, जोसेफ स्टालिन का रूल वहां पर आया। और जोसेफ स्टालिन के लिए कहा जाता है कि ये एडोल्फ हिटलर से ज्यादा कट्टर और क्रूर व्यक्ति माने जाते हैं। एक उदाहरण दिया जाता है, एक बार स्टालिन एक मीटिंग में बैठे थे जहां पर उनके किसी जर्नल ने दो या तीन बार अपनी घड़ी देख ली। तो जब मीटिंग खत्म हुई तो स्टालिन ने आदेश दिया कि आप इसी रूम में बैठे रहेंगे, ठीक है, और दो दिन तक उस जर्नल को उस रूम में बंद रखा। तो जब दो दिन के बाद उनको छोड़ा गया तो ऑल उनका जो मिलिट्री करियर था वहीं खत्म हो गया, पर स्टालिन ने उनको कहा कि आज के बाद मेरे सामने कोई घड़ी ना देखे, क्योंकि मेरे टाइम से ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका टाइम नहीं हो सकता। तो इतनी क्रूरता थी स्टालिन के अंदर, पर मौका हिटलर को मिल गया, वो क्रूरता दिखा गए, स्टालिन का मौका नहीं आया। तो ये स्टालिन के राइज के ऊपर और जर्मनी में जिस तरह से टोटलिटेरियन गवर्नमेंट आई उसके ऊपर बात करती है। यहां पर अगला है रहल वर्नबर्ग। ये किताब जो है बेसिकली एक जूइश पर्सनैलिटी, एक महिला के ऊपर लिखी गई थी जो कि 1957 में पब्लिश हुई। Jewish figure about the all reflection of on life and times, her first exploration of the German Jewish, Germany में जूइश के साथ क्या क्या हुआ उसके ऊपर लिखा गया था। फिर दी ह्यूमन कंडीशन 1958 में जो है पब्लिश हुई। इस किताब की बात अभी हमने पीछे की थी, बहुत इंपॉर्टेंट बुक मानी जाती है इनकी राइटिंग्स में। फिर 1961 में पब्लिश हुई between the past and the future. Book was published as significant work in the field of political theory. In collection, Arendt explore various themes related to the politics, society, history and human existence. अलग अलग जो मायने थे पॉलिटिकल लाइफ के, स्पेशली फिलोसफी के, उस पर इन्होंने बात की थी। फिर the crisis in the culture, its social and political significance, ये भी 1961 के अंदर पब्लिश हुई। इसके बाद ऑन रेवोल्यूशन 1963 के अंदर पब्लिश हुई। Eichmann in Jerusalem, report on the banality of evil 1963 के अंदर पब्लिश हुई। इंपॉर्टेंट राइटिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। The conquest of the space and the stature of man 1963 के अंदर पब्लिश हुई। मैन इन डार्क टाइम 1968 के पब्लिश अंदर पब्लिश हुई। ट्रुथ एंड पॉलिटिक्स 1967 के अंदर पब्लिश हुई। The life of a mind 1971 के अंदर पब्लिश हुई। लाइंग इन पॉलिटिक्स 1971 के अंदर पब्लिश हुई। एंड इसमें से कई राइटिंग्स ऐसी हैं जो हैना आरेंट के जाने के बाद पब्लिश हुई, जैसे कि thinking and moral consideration lecture 1971, the public realm and common world, ये भी एक इंपॉर्टेंट राइटिंग है जो कि 1982 के अंदर पब्लिश हुई। द प्रॉमिस ऑफ पॉलिटिक्स 2005 के अंदर पब्लिश हुई पोस्टमसली, इनके जाने के बाद ये सारी राइटिंग्स पब्लिश हुई। अब मॉडर्निटी के ऊपर इनके जो विचार हैं वो हम समझ लेते हैं। हैना आरेंट का मॉडर्निटी को लेकर बहुत सीधा विचार था, ऑल दो मॉडर्निटी के अलावा भी इनके कुछ विचार हैं जो भी हम पढ़ेंगे। हैना आरेंट मॉडर्निटी, आधुनिकता को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करती हैं। देखिए, हैना आरेंट वो अकेली थिंकर नहीं है जो मॉडर्निटी और उसके एस्पेक्ट्स को लेकर बात करती हैं, इनके अलावा भी बहुत से थिंकर हैं, बट इनके आइडियाज हम इंपॉर्टेंट मानते हैं। Hannah Hannah Arendt was a prominent political theorist and philosopher known for her thought on a wide range of topics, including modernity. She often associated with the concepts such as politics action, political action, totalitarianism, and the nature of power. While can't provide direct quote for her work, I can certainly give you an overview of her ideas on modernity. सीधा आपको एक you know कोट ना देते हुए कोई जो आइडिया था, जो विचार था इनका मॉडर्निटी के ऊपर, उस पर बात कर लेते हैं। तो हैना आरेंट बोलती हैं मॉडर्निटी एक तरह से एक इवेंट है, ठीक है, जिसकी शुरुआत होती है और उसके साथ बहुत चीजें बदल जाती हैं। एक समय हुआ करता था भारतीय समाज की अगर मैं बात करूं तो इस समाज के अंदर बहुत बड़े तौर पर लोगों के लिए, समाज के लिए एक करुणा थी, एक तरह से आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा आपके अंदर you know, आ, लोगों को लेकर, समाज को लेकर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहा करते थे, ठीक है। और बट अब धीरे धीरे वो चीज़ें बदलती जा रही हैं, लोग अपने बारे में ज़्यादा सोचने लगे हैं, तो कहीं ना कहीं मॉडर्निटी इसका एक रीज़न है, ठीक है, इसका एक कारण है मॉडर्निटी बहुत बड़े हद तक। Arendt view on modernity were deeply influenced by her observation of historical event like rise of totalitarian regime in 20th century, impact of technology advancement on society, loss of tradition and alienation. कि संस्कृति खत्म हो गई और आप बिल्कुल अलग हो गए समाज से। पहले आप सुना करते थे ना कि बड़े-बड़े परिवार हुआ करते थे, पूरा गांव, पूरा समाज एक साथ रहा करता था। फिर क्या हुआ, धीरे-धीरे वो सारे ट्रेडिशन खत्म होते चले गए। अब एलिनेशन का दौर जब आया वो इस तरह से आया कि आज के समय में आप देखते हैं कि हम कितने एलिनेट हो चुके हैं। इसको समझने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप ये देखिए कि कितने ज्यादा खुदकुशी के केस, सुसाइड के केस आज के समय में आते हैं। लोग इतने अकेले पड़ चुके हैं, इतने अलग थलग हो चुके हैं समाज से कि कहीं ना कहीं उनको लगता है कि हमारा जो ये समाज है, जो ये प्रक्रिया सब कुछ चल रही है, ये कहीं ना कहीं हम इससे अलग हो चुके हैं। एलिनेशन का कॉन्सेप्ट कार्ल मार्क्स भी डिस्कस करके जाते हैं, हैना आरेंट के विचारों में भी हमें देखने को मिलता है। यहाँ ये समझना जरूरी है कि हैना आरेंट जब मॉडर्नाइज society की बात कर रही है, आज के मॉडर्न वर्ल्ड की बात कर रही है, तो बहुत पहलुओं पे उसको क्रिटिसाइज करती है। और ये चीज़ आप अपने घर में अपने बड़ों के साथ देख सकते हैं। कई बार मजाक में कहा जाता है कि यार हम नाइन्टीज़ की पैदाइश है, वो ज़माना ही अलग था। आपके फादर कहेंगे यार हमारे ज़माने में कुछ अलग था, उनके फादर उनके ज़माने को कुछ अलग कहेंगे। फॉर एग्जांपल मैं अगर अपनी बात करूं तो जिस एरिया में मैं रहता हूं, I remember हमारे बचपन में उस एरिया में सिर्फ एक कार हुआ करती थी और पूरी गलियां, पूरा एरिया खाली पड़ा होता था। हम खूब खेलते थे रोड पे, कोई टेंशन नहीं थी। पर आज के समय में हर जगह गाड़ियां ही गाड़ियां हैं, लोगों की बाइक्स, मोटरसाइकिल्स इतनी ज़्यादा हो गई हैं कि बच्चों के खेलने के लिए जगह ही नहीं बची। और पेशेंस लेवल भी थे लोगों में, अगर हमारी बॉल किसी के घर पे चली जाए, कांच वांच भी टूट जाए तो लोग समझते थे कि ठीक है चलो बच्चे खेल रहे हैं, बट शायद आज के टाइम पे कोई ऐसा बर्दाश्त नहीं करेगा। और जैसे जैसे मॉडर्नाइजेशन बढ़ी है, विद इन दी सिटीज़ ही, अर्बन एरियाज में भी माइग्रेशन काफ़ी बढ़ा है, लोग यहाँ वहाँ से आके रहते हैं, तो एक दूसरे को जानना, एक दूसरे को पहचानना कई बार मुश्किल होता है। आप एक सोसाइटी में रह रहे हैं जहाँ पे you know एक बड़ी बिल्डिंग के अंदर पचास घर हैं और ऐसा भी होता है कि लोग एक दूसरे को जानते ही नहीं है, सालों सालों तक सामने रहते हैं पर एक दूसरे को जानते ही नहीं है। तो मॉडर्नाइजेशन ने जहाँ एक तरफ आपको डेवलपमेंट दिया है कुछ you know कुछ पर्सपेक्टिव्स पे, तो बहुत हद तक एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी को खो दिया है। एक और एग्जांपल आपको देता हूँ, आजकल ऐसे केसेस भी बहुत सुनने को मिलते हैं कि कोई व्यक्ति अकेले रहता था, अपने फ्लैट में ही मर गया, कई दिनों तक लोगों को पता ही नहीं चला। ठीक है, तो इस तरह की जब चीज़ें हम देखते हैं तो हैना आर्डेंट उस समय में इसको एक तरह से आइसोलेशन के तरफ तौर पर देखती हैं। क्या कहती हैं, मास सोसाइटी एंड आइसोलेशन, जो ये बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ बन चुकी हैं, इंडिविजुअल की जो इमेज है काफ़ी ज़्यादा छोटी हो गई है इसके अंदर। तो क्रिटिसाइज कर रही हैं इन सब चीज़ों को। Loss of public sphere, of course सार्वजनिक जो हित था आपका, जो एक पब्लिक स्फेयर हुआ करता था, वो काफ़ी हद तक छिन गया है। अब नाइन टू फाइव की जॉब आप करते हैं, छः बजे घर पहुंचते हैं, उसके बाद आप थक चुके होते हैं तो आपका मन ही नहीं करता कहीं जाएं, लोगों से मिलें। और अब लोग you know अगर मान लीजिए आप थोड़े हैं भी सोशल, ठीक है, आप एक्सट्रोवर्ट हैं भी, सामने वाला ऐसा है या नहीं है वो आपको नहीं पता। अब क्या क्या होता है कि मान लीजिए कोई एक परिवार है जिसमें तीन चार बच्चे हैं, सब जॉब कर रहे हैं, सब अपनी फैमिलीज में सेटल हैं, तो हो सकता है किसी त्योहार पे ही मुश्किल से मिले। और पहले होता था त्योहारों का मतलब होता था कि फॉर एग्जांपल दिवाली आई तो चार पाँच दिन की छुट्टी, चलो पूरा परिवार साथ रहेगा, सब रहेगा। अब लोग क्या सोचते हैं कि यार छुट्टी आ रही है चलो घूमने चलते हैं, अपनी फैमिली मतलब मैं, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, इस तरह से। तो काफ़ी हद तक वो जो सामाजिक भावनाएं थी वो खत्म हो चुकी हैं। हैना आर्डेंट उसे क्रिटिसाइज करती हैं और उसको एक बहुत बड़े फ्रेम में लेके चलती हैं। Impact of technology, Arendt was also concerned about the impact of technology advancement on the modern society. While technology offered the potential for progress and convenience, she warned against the potential of lead to thoughtlessness, conformity and the erosion of individuality. अब जैसे जैसे आज के समय में आप देखिए कि एक समय हुआ करता था जब बचपन में आपकी एक्टिविटीज को देख के घर वाले कहा करते थे कि भाई ये बड़ा तेज बनेगा, पढ़ाई में अच्छा बनेगा, ऐसा कुछ बनेगा। बट आज के समय में क्या है, बहुत छोटे एज से ही बच्चे जो हैं मोबाइल फ़ोन हाथ में लेके बैठे हैं, सारा काम कंप्यूटर पे कर रहे हैं, खेलना कूदना बिल्कुल बंद हो चुका है। तो एक तरफ टेक्नोलॉजी उनको एडवांसमेंट दे रही है तो दूसरी तरफ उनका पूरा बचपन उनसे छीन ले लेती है। ठीक है, आज के टाइम पे बच्चा रोड पे जाके बाकी बच्चों के साथ खेलना पसंद नहीं करता, उसको फ़ोन पे वीडियो गेम खेलने हैं। और ऐसे एग्जाम्पल आपको या तो अपने घर में या आसपास कहीं ना कहीं देखने को ईजिली मिल जाएंगे।
अब ये पॉइंट आता है totalitarianism and the banality of evil. क्या चीज है बेनलिटी ऑफ इविल? शीतकारी दृष्टता जिसको ये बोलती हैं। बेसिकली ये उस टाइम की बात कर रही हैं कि कॉन्सेप्ट जो है basically banality of evil, which she explored her writing on totalitarianism. She examined how ordinary individual could commit heinous act under the totalitarian regime, often due to their questioning obedience of authority at the evidence of criminal thinking. अब यहां पर देखिए आप के absence of critical thinking क्या चीज है बेसिकली। देखिए होता यह है कि जब आप बात करते हैं टोटलिज्म की, संपूर्णता की, तो ये उदाहरण देती हैं बेसिकली एडोल्फ हिटलर का, स्टालिन का, मुसोलिनी का, जिनको लोगों ने चुना, लोगों ने चुन के इनको सत्ता पे बैठाया और एक अकेले व्यक्ति ने अपनी सोच से कितनी ज्यादा नुकसान किया। ठीक है, आप इतिहास में जब भी बड़े-बड़े शासकों की बात करेंगे तो आपको ऐसे हजारों शासक मिलेंगे जो इंडिविजुअल थे, पर अपनी सोच से इन्होंने इतना नुकसान समाज में किया जिसका कोई अंत नहीं था। तो इसलिए ये बेनलिटी ऑफ इविल की बात करती हैं। पॉलिटिकल एक्शन एंड प्लुरलिटी जो वर्ड है बहुत, despite her concern about the modern condition, Arendt also highlighted the importance of political action. जो मैंने आपसे पहले कहा था कि ये कहती हैं कि आप इकोनॉमिकली कितने भी स्ट्रांग हो, सोशली कितने भी स्ट्रांग हो, पर जब तक आप पॉलिटिकली स्ट्रांग नहीं है, जब तक आपका बचे रहना आसान नहीं है। आप देखते हैं, आपने बहुत बार सुना होगा कि भारत के जो बड़े-बड़े you know rich लोग हैं, जिनके बड़े-बड़े एम्पायर हैं, चाहे वो अंबानी हैं, अडानी हैं या कोई और हैं, कई बार पॉलिटिकल जो you know लीडर्स होते हैं इनके खिलाफ बोलते हैं, बट आपको कभी नहीं दिखेगा कि ये बड़े लोग पॉलिटिक्स के खिलाफ कुछ बोलते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है अल्टीमेटली पॉलिटिक्स सबसे बड़ी पावर है। तो भले ही इनके पास कितना भी पैसा हो, बट जब पॉलिटिक्स अपने पे आएगी तो सब बर्बाद कर देगी। उदाहरण देता हूँ जैकमा का। चाइना के अंदर एक बिजनेसमैन है जैकमा, जो चाइना के सबसे रिच इंसान है। अलीबाबा डॉट कॉम नाम का एक आ, उनकी कंपनी है, जिसमें जैकमा ने एक स्टेटमेंट दे दी थी अगेंस्ट दी चाइनीज गवर्नमेंट। उसके बाद एक महीने तक जैकमा किसी को नजर ही नहीं आए, और जब वापस आए तो सरकार की तारीफ करते हुए नजर आए। तो ऐसे में इकोनॉमिकली आप कितने भी स्ट्रांग हो, कुछ भी हो, बट आप पॉलिटिक्स के खिलाफ जाओगे तो आपको उसके कंसिक्वेंसेस देखने को मिलेंगे जरूर। Arendt work on modernity offers thought-provoking perspective on the challenges and complexity of the contemporary era. उनके समय में जो चीजें थी उसको वो बेसिकली चैलेंज करने के लिए सब बात करते हैं। Her idea continue for relevant for understanding the dynamics of politics, society and individuality of modern world. कि आज के समय में जिस तरह की चीजें हैं, पेचीदगियां हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उन सबको समझने के लिए वो मॉडर्निटी का सहारा लेती हैं। पॉलिटिक्स और सोसाइटी सब कुछ यहाँ पर समझ में आता है। अब एक टर्म मैंने जैसा पहले बताया था, न्यूक मॉडर्निटी। न्यूक्लियर बॉम्ब जब एक्सप्लोड हुए थे दो जापान के ऊपर, उसके बाद कैसे बदलाव हुए उस पर बात करती हैं, न्यूक मॉडर्निटी की बात करती हैं।
Her did not specifically discuss new modernity as a concept in her writing. However, her thought of modernity, politics, power and violence are relevant to discussion about the nuclear age and its implication for society. Ardent work on totalitarianism, violence and the nature of power can provide insight into how she might have approached the idea of new modernity. Although सीधे तौर पर नहीं बोलती हैं, पर जिस तरह के आइडिया दे रही हैं संपूर्णतावादी राजनीति पे, टोटलिज्म पे, वॉयलेंस पे जो सब चीजें हो रही हैं, तो कहीं ना कहीं ये न्यूक्लियर एज या मॉडर्निटी की तरफ लेके जाता है। आ, साथ ही अब बात करते हैं कुछ पॉइंट्स पे। वॉयलेंस एंड पावर हमने पहले भी देखा था, बदलती हैं, दोनों को अलग करती हैं, वॉयलेंस एंड पावर अलग है। Power in her view arise from the collective human action, interaction within the public sphere. Violence on the other hand instrumental and tends to destroy the political realm. The development and use of nuclear weapon could be seen as an extreme manifestation of violence within the potential of disrupt and undermining the very fabric of political life. अब यहां पर इस पॉइंट को मैं आपको समझा देता हूं। जब जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पे बम गिराए गए तो उससे बहुत पहले ही अमेरिका ये जानता था कि भाई जापान एक तरह से हार चुका है वॉर को और अब लास्ट स्टेज है, जापान कभी भी सरेंडर कर सकता है। बट अमेरिका अगर ये बम नहीं गिराता और सिर्फ दुनिया को ये बताता कि हमने बम बना लिया है, तो शायद उसका इंपैक्ट इतना ज्यादा नहीं पड़ता। पर इससे हटके अमेरिका ने क्या करा, वो बम गिराए जापान के ऊपर और दुनिया को दिखाया कि देखो अब हमारे पास एक ऐसी ताकत है जिससे हम आपको सेकंडों में बर्बाद कर सकते हैं। और रिजल्ट क्या हुआ, पूरी दुनिया ने एक तरह से अमेरिका की सुप्रीमेसी को मान लिया। तो ये पॉलिटिकल एक्शन था, ना कि एक वॉर एक्शन था, ठीक है। और इसकी क्रिटिसिज्म भी बहुत ज्यादा होती है। समहाउ अगर आप जापान को देखो तो आज अमेरिका का एक बहुत क्लोज अलाई है, ठीक है। ये भी एक पॉलिटिकल एक तरह से आप कह सकते हो सिचुएशन है। Totalitarianism and mass destruction, again वही न्यू मॉडर्निटी के आइडियाज, ठीक है। टोटलिज्म को आज के पर्सपेक्टिव पे आप देखें तो अमेरिका जैसे देश क्या करते हैं, एक तरफ तो वो यूएन के मंच पे ह्यूमन राइट्स की बात कर रहे हैं, भारत को क्रिटिसाइज करते हैं कि भाई आप अमेरिका का जो सॉरी कश्मीर में आप जो है ठीक से लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं कर रहे, आपके देश में दंगे हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, वो हो रहा है। दूसरी तरफ वहीं पर अमेरिका पूरी दुनिया के अंदर पीस स्टैब्लिश करने के नाम पर अपनी फोर्सेस लेके जाता है। पूरा मिडिल ईस्ट हम देख चुके हैं, इवन अफगानिस्तान की भी अगर बात की जाए, सीरिया, लीबिया, इराक, ये सब वो देश हैं जिनको पूरी तरह अमेरिका ने बर्बाद कर दिया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं डिस्ट्रक्शन हो रहा है on the name of modernity, on the name of civilization, on the name of human right. Banality of evil, ये कॉन्सेप्ट की बात अभी हमने पीछे की थी।
Loss of political agency. Ardent concern about the loss of political agency and decline of the public sphere might also apply to the nuclear age. The presence of nuclear weapon could lead to the sense of powerlessness among the individual and perception that decision regarding their use are made by the distinct authorities beyond their control. अब कहीं ना कहीं हैना आरेंट उन देशों की तरफ या उन, उन एक तरह से आप कह सकते हैं उस पॉलिटिकल रिलिम की बात कर रही हैं जहां पर अब छोटे देश बहुत ज्यादा डर के माहौल में जी रहे हैं, जिसको कोल्ड वॉर का एरा आपने कहा, ठीक है। कोल्ड वॉर का एक ऐसा एरा था जब सब देश इस डर में थे। इवन जब अमेरिका ने सबसे पहली बार न्यूक्लियर बॉम्ब जापान पे इस्तेमाल किए थे तो स्टालिन वाज सो कंसर्न कि क्या इनके पास कोई तीसरा या चौथा न्यूक्लियर बॉम्ब भी है जो शायद मॉस्को या लेनिनग्राद पे आके गिरेगा। कोल्ड वॉर की शुरुआत का एक रीजन वो भी माना जाता है। इंस्टेबिलिटी का दौर आता है, जो, आ, आर्म्स रेस है वो शुरू हो जाती है। इस तरह की बातों पे ये ग्लोबल इंप्लीकेशंस की बात करती हैं कि किस तरीके से, आ, presence of nuclear weapon and their potential for a global nuclear conflict highlighted interdependence of nation and the shared responsibility to prevent catastrophic outcomes. अब कहीं ना कहीं वो देश जिनके पास न्यूक्लियर वेपन है वो इनडायरेक्टली पावरफुल हैं, <clears throat> ठीक है। आज अगर आप भाग के भारत और पाकिस्तान का एग्जांपल लें और ये मान के चलें कि पाकिस्तान के पास अगर न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं होते तो पुलवामा अटैक के बाद क्या भारत सर्जिकल स्ट्राइक ही करता सिर्फ? हो सकता है एक फुल फ्लेज वॉर लड़ दी जाती, ठीक है, ये अच्छा खासा अटैक पाकिस्तान के ऊपर हो जाता बिकॉज हमारे पास न्यूक्लियर वेपन थे। बट क्योंकि पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन है तो आपको सेंसिबली एक्शन लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप लड़ भी रहे हैं तो बहुत ध्यान से लड़ना पड़ेगा। This is the one point we have to consider, जो न्यूक्लियर वेपन से रिलेटेड पॉइंट इन्होंने रखे। अब हेजमनी एक कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया। हेजमनी की अगर मैं बात करूं तो आधिपत्य इसको हिंदी में बोलते हैं। आधिपत्य जैसे सिद्धांतों पर बात, इन कॉन्सेप्ट्स पर बात हमने पहले भी सुनी है। अंतोनियो ग्राम्स्की हेजमनी की बात करते हैं, आधिपत्य की बात करते हैं और हेजमनी क्या है उसको अलग-अलग तरीके से समझाते हैं। अमेरिका जिस तरह की रूलिंग कैपेसिटीज रखता है वर्ल्ड में, ये भी एक हेजमनी है। सोसाइटी के अंदर कल्चरल हेजमनी हो सकती है, इकोनॉमिकल हेजमनी हो सकती है, अलग-अलग तरह की हो सकती हैं। Hannah Arendt did not extensively discuss the concept of hegemony in her writing, but her ideas about power, politics and authority are relevant to understanding how she might have approached to the topic. Hegemony refers to the dominance of control of one group, state or ideology over the other, often through constant and ideological influence rather than direct force.
Hers how some of the Arendt's concept might relate to the hegemony. अब यहाँ पे देखिए कि डायरेक्टली हेजेमनी को इन्होंने नहीं डिस्कस किया, बट इनके जो आइडियाज थे, वो अप्रोच जो थी, वो हेजेमोनियल कॉन्सेप्ट्स की बात करती है। इवन दी न्यूक मॉडर्निटी का जो आइडिया है ये भी इसी तरफ लेके जाता है। पावर एंड अथॉरिटी का कॉन्सेप्ट, टोटलिज्म पर इनकी जो आइडियाज हैं ये सब हेजेमनी की बात कर रहे हैं। प्लुरलिटी एंड डाइवर्सिटी के ideas, political action and resistance के आइडियाज, ठीक है, ये सारे आइडियाज उस हेजेमनी की बात कर रहे हैं। अब डिक्टेटरशिप पे जो इनके आइडियाज हैं, ये बेसिकली जो आइडिया है ये इस कॉन्सेप्ट को बताते हैं कि किस तरह से पॉलिटिकल एक्शंस के अंदर डिक्टेटरशिप क्रिएट हो जाती है। देखिए, जब कभी भी कोई पार्टी सत्ता में आती है या कोई लीडर सत्ता में आता है तो उसका काम यह होता है कि वो अपने देश को या अपने समाज को आगे ले जाए, डेवलप करे। पर ऐसा जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति ऐसा ही सोचे और इसी डायरेक्शन में काम करे। एडेंट के आइडियाज बेसिकली इसी तरफ लेके जाते हैं। हैना एडेंट कहती है कि अगर आपको बहुत लंबे समय तक राज्य करना है और निरंकुश राज्य करना है, ठीक है, अनकंट्रोल्ड तरीके से चीजों को संभालना है, तो ऐसी कंडीशन में जरूरी है कि जो लीडर हैं वो दिस डिक्टेटरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से वो क्रूर बन के रहे, वो लोगों को डरा के रखें। तो डिक्टेटरशिप का जो कॉन्सेप्ट है उसमें वो कहते हैं कि किस तरह से एडोल्फ हिटलर सत्ता में आए और लोग उनको सत्ता में लाए। एडोल्फ हिटलर ने कोई तानाशाही करने के लिए ऐसा नहीं करा कि सत्ता पलट किया हो, तख्ता पलट किया हो, लोगों ने उनको चूज किया और बैठाया, ठीक है। और डिक्टेटरशिप जो थी वो जिस तरह से स्टैब्लिश हुई, वो लोग थे, आम लोग थे जिन्होंने उसको उनको चुना। इसीलिए कई बार जब ये कॉन्सेप्ट डिस्कस होता है, इस चीज पे बात होती है, इवन हम फासिज्म की जब बात करते हैं तो ये फासिस्ट लीडर थे और डिक्टेटरशिप का जो उदय हुआ उसमें लोगों ने उनको चुना। सद्दाम हुसैन को लोगों ने चुना, लीबिया के <clears throat> तानाशाह को लोगों ने चुना, यहां तक कि अगर आप बात करें मुसोलिनी और हिटलर, इन दोनों को भी लोगों ने चुना। तो वो लोग थे जिनको जो इनको चुन के लाए और बाद में यही पॉलिटिकल लीडर इतने ज्यादा स्ट्रांग हो गए कि इन्होंने लोगों की लाइफ को पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया, उनकी पूरी फ्रीडम को छीन लिया। वॉयलेंस का रोल यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वॉयलेंस से वो लोगों की आवाज को दबाए रखते हैं और अपनी तानाशाही, अपने शासन को चलाते रहते हैं। तो ये आज जो हमने डिस्कस किया ये थे हैना एडेंट के मेन आइडियाज, उनकी राइटिंग्स। जब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो कई बार या तो आइडियाज के ऊपर क्वेश्चन होते हैं which are mostly a direct question, या फिर उनकी राइटिंग्स के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, या इस तरह के पॉइंट्स जो कि उनकी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड हो सकते हैं उस पर भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आने वाले समय में जब हम क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तो हैना एडेंट से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे जो एग्जाम में पूछे गए और जो एक्सपेक्टेड हो सकते हैं। Thank you students.